सुप्रभात प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, आज कक्षा दस हिंदी विषय में रस में KARUN RAS के साथ मैं प्रस्तुत हूँ। मॉड्यूल पाँच है यह। KARUN RAS के पूर्व में आपने वीर रस, बीभत्स रस और श्रृंगार रस के बारे में जानकारी लिया है। बच्चों, रस के जो चार अंग हैं, अस्थाई भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव, इनकी परिणति होने पर जब किसी व्यक्ति के अंदर दुख का भाव आए तो वहां पर शोक यानी KARUN RAS का भाव आता है। तो बच्चों, आज हम KARUN RAS के बारे में जानेंगे। करुण जैसा नाम से ही स्पष्ट होता है कि यहाँ पर दुख की बातें हैं और इस रस का अस्थाई भाव भी शोक है। जब किसी दो व्यक्ति के बीच में या नायक नायिका के बीच में अपने किसी प्रिय के प्रति किसी व्यक्ति के अंदर जब वियोग का भाव आए, उसके नष्ट होने का भाव आए, उससे सदैव बिछुड़ जाने का भाव आए, तो मन में जो दुख या वेदना या पीड़ा उत्पन्न होती है उसे KARUN RAS कहते हैं। आपके मन में थोड़ा सा ये भ्रम हो सकता है कि वियोग का भाव तो प्रेम में भी होता है, यानी श्रृंगार रस। इसके पहले आपने श्रृंगार रस में ये पढ़ा है कि प्रेमी प्रेमिका, नायक नायिका के बीच में जब दूरी और बिछुड़ने का भाव हो तो वहाँ श्रृंगार रस होता है। लेकिन बच्चों, भ्रम ना करिएगा, श्रृंगार रस और KARUN RAS में ये अंतर है कि श्रृंगार रस में कृष्ण और राधा या नायक और नायिका के बीच में प्रेम का भाव ही प्रमुख होता है, लेकिन उनसे जो दूरी होती है, उससे जो दुख और विरह होता है वो भी प्रेम में मिलता है, यानी कभी ना कभी उनके मिलने की उम्मीद होती है। इसलिए वहाँ पर जो वियोग है वह प्रमुख ना होकर के प्रेम का भाव प्रमुख होता है और श्रृंगार रस होता है। लेकिन KARUN RAS में दोनों के बीच, नायक नायिका के बीच पुनः मिलने की कोई आशा नहीं होती, वह सदैव बिछुड़ चुके होते हैं या किसी की मृत्यु हो चुकी होती है या उसके नष्ट हो जाने का भाव हो चुका होता है। यानी जब व्यक्ति में केवल दुख का ही भाव बचा हो और सुख का कोई क्षण आने वाले उम्मीद ना हो तो वहाँ पर KARUN RAS होता है। एक बात और, केवल नायक नायिका या किसी दो प्रेम के व्यक्तियों के बीच में ही करुणा के भाव नहीं हो सकते। आप सड़क पर जाते हुए किसी गरीब, दुखी, बीमार व्यक्ति को देख करके मन में भी करुणा यानी दया के भाव ला सकते हैं, तो वहाँ भी KARUN RAS होता है। इसलिए इससे और विस्तृत रूप से देखें तो किसी व्यक्ति के ना मिलने पर, उसके नष्ट हो जाने पर या किसी व्यक्ति की दुर्दशा देख करके मन में जो भाव आता है वह करुणा का भाव होता है। इसलिए इसमें व्यक्ति के मन में दुख के भाव में वो कभी-कभी बहुत आंसू बहा सकता है, रो सकता है। जमीन पर लौट कर किसी की मृत्यु होने पर लोग रोते हुए दिखाई देते हैं, भूमि पर चक्कर खा के गिरते हैं। ऐसी क्रियाएं सब कुछ करुण रस में होती हैं। किसी प्रिय व्यक्ति के विरह या मरण से जो शोक उत्पन्न होता है उसे करुण रस कहते हैं, या दूसरे शब्दों में कहें हम कि प्रियजन यानी अपने आप जो दूसरे व्यक्ति को प्रेम हम करते हैं उस प्रियजन की पीड़ा को देख करके, उसकी मृत्यु को सुन करके, वांछित कोई वस्तु ना मिले उसको लेकर के दुख हो सकता है। किसी के प्रति अनिष्ट के भाव जग करके ऐसी कोई परिस्थितियां जब किसी का विनाश हो सकता है, नष्ट हो सकता है, किसी के दुख को देख करके जब शोक भाव मन में उत्पन्न हो तो वहां पर करुण रस होता है। प्यारे बच्चों, तो इस तरीके से श्रृंगार और करुण में अंतर है। तो बच्चों, इस प्रकार करुण रस के यदि हम अवयव देखें यानी उसके अंगों को देखें तो इसका अस्थाई भाव शोक होता है और किसी व्यक्ति के अंदर जो शोक का भाव उत्पन्न हो वह वहाँ पर विभाव में आश्रय होता है और जिस व्यक्ति के नष्ट होने पर या जिस वस्तु के खो जाने पर दुख का भाव आए वो वहाँ पर विषय होता है और दोनों विभाव का रूप धारण करते हैं। तो बच्चों, साथ में व्यक्ति का खो जाना या व्यक्ति की मृत्यु होने के बाद उसका शव यानी शरीर दिखाई देना, उससे संबंधित चित्रों को देखना या उसकी याद आने वाली चीज़ों को देखने पर जो करुणा के भाव जगते हैं उस कारण से ये सारी वस्तुएं, ये क्रियाएं उद्दीपन कहलाती हैं। और नायक, नायिका, प्रेमी, प्रेमिका या जिस व्यक्ति के अंदर शोक का भाव आए उस व्यक्ति के अंदर शोक आने के कारण से वह कभी चक्कर खाए, आंसू बहाए, रोने लगे, खूब अपने शरीर पर प्रहार करे, उसे मूर्छा आ जाए या वह चक्कर खा के जमीन पर गिर जाए, इस तरीके से जो क्रियाएं हैं वो अनुभाव कहलाती हैं। और साथ साथ में उसे अपने खोने वाली व्यक्ति, खोने वाले व्यक्ति या वस्तु की याद आती हो, उसके प्रति उसका जो मोह है उसको लेकर उसका जो पछतावा है, उसको लेकर उसके जो दुख में उसके कंप कांपने का भाव इत्यादि है, ये सब कुछ संचारी भाव होते हैं। तो बच्चों, आइए अब हम कुछ काव्य की पंक्तियों के उदाहरण देखते हैं जो करुण रस से संबंधित हैं। पहला उदाहरण देखते हैं।
अभी तो मुकुट बंधा था, माथ हुए कल ही हल्दी के बोल, खुले भी ना थे लाज के बोल, खिले थे चुंबन सुन कपोल, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अनल अंगार। यहाँ पर जब अभिमन्यु जो है युद्ध के मैदान में उसकी मृत्यु हो गई तो उसकी पत्नी जो दुख व्यक्त कर रही उसका वर्णन है कि अभी तो कुछ ही समय बीते थे जब हमारे और इनके बीच में प्रेम परिणित हुआ था, विवाह हुआ था, अभी कितना समय था, क्या उम्र थी, अभी हमने तो सुख के कोई क्षण भी नहीं देखे और हल्दी के हाथ मेरे अभी साफ नहीं है, यानी हल्दी लगी हुई अभी विवाह के थोड़े ही समय है और इस उम्र में ही ये इनका जो मस्तक है वो चमक रहा है और इनकी मृत्यु हो गई। हाय, दुख व्यक्त कर रही है नायिका पत्नी अभिमन्यु की कि ये सारा मेरा जो संसार उजड़ गया और मेरे मस्तक में जो ये सिंदूर लगा है ये तो अब आग जैसा प्रतीत होता, अर्थात बहुत ही दुख दे रहा है। इस तरीके से नायिका के दुख का वर्णन इन काव्य की पंक्तियों में है, इसलिए इसका स्थायी भाव शोक हो गया। और जिस व्यक्ति के कारण दुख आया, यानी पति की अकाल मृत्यु हो जाना, वो कारण था, वो यहाँ पर आलंबन है। साथ में शव देख करके अभिमन्यु को उनके मुकुट, मस्तक पर मुकुट धारण किए हुए हैं और अपने हाथों में हल्दी देखकर जो है नायिका को अत्यंत दुख हो रहा है, उसकी दुख बढ़ जाता है, इसलिए ये उद्दीपन का कार्य कर रहे हैं। साथ में पति की यादें, उसके बारे में सोचना इत्यादि स्मृति और दुख विषाद, ये सब कुछ अनुभाव है। और आँखों से जो आंसू निकल रहे हैं वो संचारी भाव हैं, वो क्षणिक भर में जो है कभी तीव्र गति से बहते हैं, कभी सूखे हो जाते हैं, कभी दुख में शरीर कांपने लगता है। ये सारे उदाहरण यहाँ पर, ये सारे भाव रुदन के संचारी भाव हैं। तो बच्चों अब दूसरा उदाहरण देखते हैं, जो है दुलारों में नित पाली हुई प्रेम की प्रतिभा वह प्यारी, खिलौना इस घर की वह हाय, वह थी सरला सुकुमारी। अरे कोई यह दीन पुकार कहीं यदि सुनता हो कोई, मुझे दिखला दे मेरा प्राण, जगा दे फिर किस्मत सोई। बच्चों पढ़ने से ही कुछ भाव यहाँ पर स्पष्ट हो गए। कभी-कभी काव्य की पंक्तियों के आपको अर्थ स्पष्ट नहीं होंगे, लेकिन शब्दों को पकड़िए कि दीनता के भाव आ गए हैं, मेरा प्राण कह कर के दुख प्रकट किया जा रहा है, हाय शब्द यहाँ पर आया है और किस्मत सो गई जगाने के बातें की जा रही, यानी पूरी तरीके से इन काम पंक्तियों में किसी के बिछुड़ जाना और हमेशा के लिए उसे नष्ट हो जाने के भाव आ रहे हैं, इसलिए यहाँ पर स्थायी भाव शोक है। और जिस व्यक्ति के अंदर ये भाव आ रहे हैं वो आश्रय और मृत्यु प्रिय जन, यानी जो व्यक्ति की मृत्यु हुई जिसको लेकर के चेहरा दिखाने की बात हुई, मुझे दिखला दे मेरा प्राण जगा दे फिर किस्मत सोई, यानी उसके मरने की बातें हो रही हैं, उसके नष्ट होने की बात हो रही है, ये सब कुछ आलंबन है, उसके मृत शरीर आलंबन है। और प्रिय केशव दर्शन, यानी उसके नष्ट होने पर भी उसका शरीर जो है वो जो दुख दिखा रहा है, चिता का जलना, उससे संबंधित वस्तुएं इत्यादि सब कुछ दुख को बढ़ाने वाली हैं, इसलिए उद्दीपन कहलाती है। और अनुभाव यानी जिस व्यक्ति के अंदर अस्थाई भाव उत्पन्न हुआ अर्थात आश्रय, उसका उसकी जो चेष्टाएं हैं वो अनुभाव कहलाती हैं। यहाँ पर रोना, अपने भाग्य को लेकर के पछतावा करना और जोर जोर से विलाप करना इत्यादि सब कुछ अनुभाव है। साथ में उसकी चिंता, मोह, ग्लानि संचारी भाव है। तीसरा उदाहरण देखते हैं। ये उदाहरण राम और लक्ष्मण जी के के प्रसंग को लेकर के है कि जब लक्ष्मण जी को मूर्छा यानी लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए थे युद्ध करते करते, तब राम उनके पास बैठ कर के जो शोक व्यक्त कर रहे हैं उसका वर्णन है कि मेरो सब पुरुषार्थ थाको, विपति बटावन बंधु बाहु बिन करो भरोसो काको, सुन सुग्रीव साचहु मॉर्निंग पर फेरियो बदन विधाता, ऐसे समर समर संकट हो तजो लखन सो भ्राता, गिरि कानन जो है सखा मृग हो पुनि अनुज संघाती, है हो कहाँ विभीषण की गति रही सोच भर छाती, तुलसी सुन प्रभु वचन भालु कपि सकल विकल या हारे, जामवंत हनुमंत बोली तब अवसर जानि प्रचारे। यहाँ पर अब लक्ष्मण के मूर्छा होने पर राम अपने शोक को व्यक्त कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ऐसा भाई मुझे कहाँ मिलेगा, मुझे मैं तो ऐसा सोच सोच करके मेरा सीना भर जा रहा है, मैं तो दुख से भर जा रहा हूँ। ऐसी बातें जब उनकी वहाँ हो रही तो वहाँ पर भालू, कप यानी बंदर जितने सब लोग थे सब दुखी हो गए और सभी लोग शोक मनाने लगे। तो यहाँ पर यहाँ पर अस्थाई भाव शोक है और लक्ष्मण जी का मूर्छित शरीर जो दुख का कारण हो रहा है वह आलंबन है, यानी वो विषय है। और राम के अंदर दुख आया, राम आश्रय है। लक्ष्मण जी के शरीर को देख करके ही और दुख बढ़ रहा है, इसलिए लक्ष्मण जी तो आलंबन थे लेकिन उनका शरीर जो है वो बढ़ाने वाला है, यानी उद्दीपन है। और राम का रोना, अपने भाई के बातों को याद करना, ये सब कुछ उनके प्रति उसको लेकर के जो दुख व्यक्त करना, विलाप यानी रोना, ये सब कुछ संचारी भाव है। इस प्रकार विभाव, संचारी भाव और अनुभाव के द्वारा शोक की पुष्टि हुई, इसलिए यहाँ पर KARUN RAS है। तो बच्चों, हम कुछ अन्य उदाहरण देखते हैं।
हाय राम कैसे झेले हम अपनी लज्जा अपना शोक, गया हमारे ही हाथों से अपना राष्ट्रपिता परलोक। काव्य की पंक्तियां पढ़ने पर ही दुख व्यक्त हो रहा है, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि ये शोक यानी करुण रस का भाव है। हुआ न यह भी भाग्य भागा, किस पर विकल गर्भ यह जागा। विकल गर्भ यह जागा, अभागा की बात है, ऐसे शब्द मिल रहे हैं, इसलिए यहाँ पर शोक है। रहे स्मरण ही आते, सखी वो मुझसे कहकर जाते। प्यारे बच्चों, इन पंक्तियों में भी पति के कहीं चले जाने पर पत्नी के द्वारा ये कहा जा रहा कि वो मुझे याद आ रहे हैं, अगर वो मुझे बता देते, मुझसे पूछ कर जाते कहाँ मैं जा रहा हूँ तो अच्छा होता। इसलिए उनके प्रति जो दुख है, उनके ना मिलने का जो भाव है, यहाँ भी करुण रस का भाव है। अन्य उदाहरण देखें, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अनल अंगार, वातहत लतिका वह सुकुमार, पड़ी है छिन्ना धार। यानी मास माथे पर सिंदूर लगाए हुए नायिका पति के शव के पास जो पड़ी हुई है, वो उसकी दुर्दशा को दिखाते हुए उसके दुख को दिखा रहा है, यहाँ पर करुण रस है। ऐसे ही पांचवा उदाहरण भी आप देख सकते हैं, धोखा ना दो भैया मुझे इस भांति आकर के यहाँ, मझधार में मुझको बहाकर तात जाते हो कहाँ, सीता गई तुम भी चले मैं भी न जीऊँगा यहाँ, सुग्रीव बोले साथ में सब जाएंगे वानर वहाँ। यहाँ भी राम लक्ष्मण को लेके बात करते हैं कि सीता तो मुझे छोड़ के चली ही गई, अब अन्य लोग भी क्यों ऐसा मुझे छोड़ कर जा रहे हो, तो यहाँ पर भी दुख का भाव है। और अन्य उदाहरण एक देखें, दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूँ आज भी, आज जो नहीं कही, तो दुख की बात है, रोने की बातें, दुख की बातें करुण रस में होता है। बच्चों चलिए कुछ प्रश्न आपको देता हूँ, कुछ काव्य की पंक्तियाँ हैं जिन्हें पढ़ करके आप इसमें रस पहचान कर लिखेंगे और यह ध्यान करेंगे कि करुण रस आपने पढ़ा है तो इससे संबंधित इन पंक्तियों में आपसे प्रश्न होंगे। रही खरकती हाय सूल सी पीड़ा उर में दशरथ के ज्ञाल के ग्लानि त्रास वेदना विमंडित। अब पंक्तियों के भाव आपको स्पष्ट ना हो या कठिन पंक्तियां लगे तो भी आप हाय, सूल माने पीड़ा जैसे शब्द जहां मिल गए तो शोक का भाव है। कितनी करुणा कितने संदेश पथ में बिछ जाते बन पराग, गाता प्राणों के तार तार अनुराग भरा उन्माद राग, आंसू लेते हुए पथ पखखर तुम आ जाते एक बार। किसी को याद करके कहा गया है और आंसू की बातें की गई है तो समझ सकते हैं कि शोक का भाव है। अनुदाहरण दिखें, मैं लिखते लिखते रोया था, मैं भारी मन से गाता हूँ, जो हिम शिखरों के फूल बनी वह मैं उसको फूल चढ़ाता हूँ। तो भारी मन से गाना, दुख के भाव करना करुणा का भाव है। इसी तरीके से आप प्रश्न नंबर दो में एक कब की पंक्ति दी गई है उसे पहचान करके उसमें आप विभाव, आलंबन भाव, संचारी भाव इत्यादि आप लिखेंगे। और प्रश्न नंबर तीन करुण रस का स्थायी भाव लिखते हुए आप इसे अपनी कॉपी पे उतारेंगे, स्पष्ट रूप से इसका उदाहरण सहित स्पष्ट रूप से इसे लिखेंगे। तो बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आपको KARUN RAS स्पष्ट हुआ होगा। पुनः किसी अन्य वीडियो में अन्य रस के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।